एक बार राजा अगबर ने परदेश रमेने चोरी होईगी और इन चोरी रमेरे एक चोर वेपारी ने पूरो विश्वास थो कि चोर उने हिज घर में दस काम करून वाला नोकर रमेनू एक है पर विन और नहीं ध्यान थो कि वो है कुण और आब बात जानों वासते चोर कुण है वो बीरबल में खने गयो और बीरबलू वो मदद मांगी और बीरबल बोलियो कि ठीक है मैं पकड़ने हो चोर ने बीरबल दस ही नोकरा ने जेडरे में ने गाल दिया और बीरबल सबने पूछियो के आखिर चोरी करी खुण है लेकिन कोई भी नहीं बोलिया सब जणा ना करता गया बीरबल थोड़ी देर सोचन लागयो और पछे वो दस छड़िया मंगई जियारी लंबई सबारी एक समान थी और सभी चोरा ने एक एक छड़ी पकड़ा दी और बीरबल बोलियो जिको चोर ओला विनी चड़ी काले सुबह तक दो इंच बड़ी हो जा वेला और दूसरे दिन सुबह बीरबल सबारी चड़िया चेक करी एक नोकरी छड़ी दो इंच छोटी थी और देख तो ही बीरबल बोलियो कि चोर तो ओईज है और बाद में वो वेपारी बीरबल ने प्रश्म करियो और पूछियो कि थाने कई ध्यान के ओईज चोर है तो बीरबल बोलियों कि चोर ने डर हो कि भीनी छड़ी दो इंच मोटी हो जवेला तो वो चोर डर हूँ पहली जरात्रा दो इंच छोटी कर दी इन कहानी उसिक सा आ मिले की सच कदे नी छुपया करें इन वास्ते जूट कदे नी बोलना